नमस्कार साथियों, स्वागत है Layer 3 Education में। कैसे हैं आप सभी साथी? अच्छा बताइएगा जो हमारा लास्ट के दो सेशन हुए हैं कैसे लगे आपको, ज़रा कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा सभी साथी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी के अंदर हमें और क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। तो हमने जैव विविधता में सबसे पहली चीज़ तो राष्ट्रीय उद्यान पढ़ लिए हैं, ठीक है। उसके बाद में जितने अपने बाघ बाघ संरक्षित केंद्र थे, बाघ संरक्षित केंद्र सारे पढ़ लिए हैं। बाघ संरक्षण जो था प्रोजेक्ट टाइगर वो पढ़ लिया है अपनों ने। उसके बाद अब अगली जो चीज़ आती है बायोडाइवर्सिटी के अंदर जो हमें और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, जैसे हाथियों का संरक्षण किया जाता है, गंगा डॉल्फिन का, जैसे आपने सुना होगा कि गंगा में जो डॉल्फिन है उसका संरक्षण किया जाता है, ठीक है। वल्चर्स अपने जो गिद्ध हैं, गिद्धों का संरक्षण किया जाता है। टर्टल्स जो है, कछुए, कछुओं का संरक्षण किया जाता है। तो इस प्रकार से जो सारी चीजें हैं ये हमें पढ़नी है जैव विविधता के अंदर, ठीक है। तो हमने एक बाघ संरक्षण टॉपिक कंप्लीट कर लिया है, उसको पढ़ लिया है। हमने देखा था कि बाघ संरक्षण या फिर प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था, तो 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया। और सबसे पहले किस राष्ट्रीय उद्यान में लागू किया गया, तो हमें पता है कि ये जो उत्तराखंड का कौन सा वाला अपना, ठीक है, जो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है, वहां पर सबसे पहले इसको लागू किया गया, ठीक है, 1973 में। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं, बात करते हैं कि राष्ट्रीय जीव वन्य संरक्षण परियोजनाओं के अंतर्गत और क्या चीजें आती हैं। सबसे पहली चीज तो हमने बाघ संरक्षण यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर पढ़ लिया है। उसके बाद हम पढ़ते हैं प्रोजेक्ट एलिफेंट। कौन सा प्रोजेक्ट आता है आपका? अगला प्रोजेक्ट आता है प्रोजेक्ट एलिफेंट, या जिसे हम कहते हैं हाथी परियोजना। कैसी? हाथी परियोजना, ठीक है। चलिए तो देखते हैं इसको। हाथी परियोजना के बारे में अगर हम बात करें तो इसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, वर्ष 91, 92 या बीच में डैश लगा लीजिएगा, 92 में हाथियों के संरक्षण हेतु केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की गई थी। तो प्रोजेक्ट एलिफेंट जो हाथी परियोजना है इसकी शुरुआत कब की गई, तो दोस्तों हमें ध्यान रखना है इसकी शुरुआत की गई उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। कब? 91, 92 में, ठीक है। दूसरी चीज, भारत के 16 राज्यों में हाथियों की संख्या 36,000 से अधिक है। देखिए हाथी हमें हर जगह देखने को मिलते हैं, ठीक है। कभी-कभी आपने गांव में भी देखा होगा, महावत उसको लेकर के आते हैं हाथी को गांव में, ठीक है। वो बाबा वगैरह आते हैं साथ में उनके, और फिर वो चले जाते हैं, मतलब बहुत सारे आपका भविष्य भी बताते हैं, ढेर सारे हाथी लेके आते हैं गांव में भी घूमने के लिए, ठीक है। तो आपने हाथी बहुत सारे देखे होंगे। तो इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो भारत के अंदर जो राज्य हैं उनमें से 16 राज्यों में हाथियों की संख्या लगभग 36,000 से अधिक है। देखिएगा अगला पॉइंट, तथा इनकी जो सर्वाधिक संख्या है, हाथियों की सर्वाधिक संख्या अगर बात करें तो वह केरल कर्नाटक व असम राज्य में पाई जाती हैं, ठीक है। ओवरऑल तो भारत में छत्तीस हजार हाथी हो गए, लेकिन सबसे ज्यादा संख्या की बात करें तो केरल हुआ, कर्नाटक हुआ और असम हुआ, इन तीन राज्यों में हाथियों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है, ठीक है। देखिए प्रोजेक्ट एलिफेंट परियोजना जो है, हाथी परियोजना जो है, वो झारखंड के सिंहभूमि जिले से प्रारंभ की गई थी। तो जो हाथी परियोजना है सबसे पहले कहाँ लागू की गई, तो हमें ध्यान रखना है ये सबसे पहले झारखंड के सिंहभूमि जिले में, कहाँ पर? झारखंड के सिंहभूमि जिले में हाथी परियोजना को लागू किया गया। कब? तो ये 91-92 में शुरुआत की गई थी, ठीक है, और उसी के बाद सिंहभूमि जिला झारखंड में इसको लागू कर दिया गया। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इसके बारे में, हाथी परियोजना के बारे में और क्या-क्या चीजें हैं। तो देखिएगा इसके उद्देश्य क्या है, हाथी परियोजना जो है प्रोजेक्ट एलिफेंट परियोजना, इसके उद्देश्य क्या-क्या है। तो देखिएगा जंगली हाथियों, उनके आवासों एवं गलियारों का संरक्षण करना। अच्छा, जंगली हाथियों का संरक्षण, ठीक है भाई, कि जो हाथी जंगल में रहते हैं उनका संरक्षण करना, मैं एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज उनके आवासों, उनके आवासों का मतलब वो जहाँ रहते हैं उनका रहने का जो स्थान है, ठीक है, उसका संरक्षण करना। और दूसरी चीज गलियारों का संरक्षण करना। देखिए गलिया, गलियारों का संरक्षण करना, गलियारे का मतलब होता है कि जहाँ पर हाथी घूमते हो, उनका जो पूरा एरिया होता है जहाँ पर हाथी घूमते हैं, ठीक है, जाके वापस आ जाते हैं। जैसे कहीं कहीं पास में तालाब होता है तो वहाँ पानी पीने जाते हैं, वहाँ से वापस आ जाते हैं, ठीक है, अपने बच्चों के साथ में और अपने जो भी साथी सहेलियाँ होती हैं उनके साथ में घूमते रहते हैं, तो उस पूरे एरिया को बोलते हैं गलियारा, ठीक है। तो इसी प्रकार से जंगली हाथियों, उनके आवासों एवं गलियारों का संरक्षण करना इसका मुख्य उद्देश्य है। दूसरी चीज मनुष्य पशु टकराव, मनुष्य और पशुओं के बीच में जो टकराव है उस मुद्दे का समाधान करना। टकराव का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए ये है, यहाँ से बीच में से ये हाईवे निकला हुआ है, अब यहाँ से मनुष्य गुजरेंगे, इधर से हाथी भी आ गए, तो भैया टकराव का मतलब ये है कि यहाँ पर अब हाथियों से मनुष्य परेशान होंगे, मनुष्य से हाथी परेशान होंगे, क्योंकि बाई चांस हाथी अगर यहाँ से भाग नहीं रहे तो फिर मनुष्य इनको छेड़ेंगे, इन पर पत्थर फेंकेंगे, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों के मुद्दों का समाधान करना भी इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य था। तो ऐसे में क्या किए जाते हैं, आपने देखा होगा कहीं कहीं पे रोड के ऊपर से ओवरब्रिज बनाए जाते हैं चौड़े चौड़े, ताकि ये हाथी या जो भी जंगली जीव होते हैं वो उस ओवरब्रिज के ऊपर से होकर के निकल जाए, ठीक है, कुछ ऐसी सुविधाएं की जाती हैं। तो मनुष्य पशु टकराव के मुद्दे का भी समाधान करना इस परियोजना का एक उद्देश्य है। अगली चीज पालतू हाथियों के कल्याण हेतु कार्य करना। बहुत सारे पालतू हाथी भी होते हैं, ठीक है, आपने देखा होगा सर्कस में होंगे या फिर आप जू वगैरह जाते हैं तो जू में भी हाथी रखे जाते हैं, ठीक है, तो उनके कल्याण का भी कार्य इस परियोजना के अंतर्गत किया गया। तो ठीक है, तो ये समझ जाना कि प्रोजेक्ट एलिफेंट परियोजना का उद्देश्य क्या क्या है। तो जंगली हाथियों, उनके आवासों एवं गलियारों का संरक्षण करना, दूसरी चीज मनुष्य पशु टकराव के मुद्दे का समाधान करना, और तीसरी चीज आती है पालतू हाथियों के कल्याण हेतु कार्य करना, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हाथी परियोजना के बारे में और क्या-क्या चीजें हैं।
तो अगला बोल रहा है एलिफेंट रिजर्व, हाथी परियोजना। अच्छा, कहीं रिजर्व बनाए गए होंगे जहाँ पर हाथियों की सुरक्षा के लिए, उनके संरक्षण के लिए स्थान बनाए गए हैं, रिजर्व बनाए गए हैं, ठीक है। तो देखिएगा प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत अब तक 32 एलिफेंट रिजर्व घोषित किए गए हैं। इस परियोजना के तहत पूरे भारत में बत्तीस, थर्टी टू एलिफेंट रिजर्व घोषित किए जा चुके हैं, ठीक है, जो कि लगभग सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है, ठीक है। जैसे हम पढ़ते हैं ना कि जैसे कान्हा किसली का पढ़ा था तो उसका एरिया कितना पड़ा था हमने, 940 किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान पढ़ते हैं तो उसी प्रकार से अलग अलग रिजर्व बनाए गए हैं एलिफेंट रिजर्व, तो उनका अगर सबका क्षेत्रफल मिला लिया जाए तो उनका टोटल ओवरऑल क्षेत्रफल होता है लगभग सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये प्रोजेक्ट एलिफेंट के लिए घोषित किया गया है। अगली चीज देखें तो इसके अंतर्गत न केवल विभिन्न प्रकार के जंगली क्षेत्र, ठीक है, जंगली क्षेत्र ही जरूरी नहीं, बल्कि गांव, टाउनशिप, कृषि भूमि, चाय के बागान और राजस्व भूमि को भी शामिल किया गया है, ठीक है। तो उनके रिजर्व क्षेत्र में सिर्फ जंगली क्षेत्र नहीं आता, ऐसा ही नहीं कि सिर्फ हाथी जंगल में ही रहेंगे, नहीं भाई, गांव, टाउनशिप, टाउनशिप का मतलब शहर हो गया, कृषि भूमि हो गई, ठीक है, हो सकता है वहां पर भी घूमने चले जाए, वो आसपास का जो जंगल के आसपास का कृषि भूमि एरिया होता है वहां भी चले जाए। चाय के बागान, तो चाय के बागान में भी जो बीच में गैपिंग होती है वहां पर भी हाथियों का संरक्षण हो सके, ठीक है। बाकी राजस्व भूमि जो सरकारी खाली पड़ी हुई जमीन है वो राजस्व भूमि, तो इन सबको शामिल किया गया है एलिफेंट रिजर्व या इस हाथी परियोजना के अंतर्गत, ठीक है। देखिए अगर हम बात करें कि सर्वाधिक एलिफेंट रिजर्व कहाँ है, या फिर यूं कहें कि सर्वाधिक हाथियों का संरक्षण कहाँ किया जाता है, तो वो मिलेगा आपको कहाँ, असम में, ठीक है, असम में। अच्छा, आप बोलेंगे सर पहले भी तो अपनों ने एक चीज पढ़ी, तो यहाँ देखिए यहाँ सर्वाधिक एलिफेंट रिजर्व है, ठीक है, तो रिजर्व असम में है। बाकी अपनों ने जो पीछे चीज पढ़ी वो ऐसा थी कि सर्वाधिक संख्या हाथियों की सर्वाधिक संख्या केरल, कर्नाटक और असम में है, ठीक है। यहाँ पर सर्वाधिक संख्या की बात की हुई है और यहाँ पर सर्वाधिक रिजर्व की बात की हुई है जो कि असम में है। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं आगे कि और क्या कहना चाहता है हाथी परियोजना के बारे में। तो देखिएगा, हाथी भारत के प्राकृतिक धरोहर पशु हैं, ठीक है भाई। जो हाथी है ये हमारा एक प्राकृतिक धरोहर है, प्राकृतिक धरोहर पशु है, ठीक है, जो कि इंडिया के लिए एक बहुत ही सही चीज है, मतलब या फिर यूं कहे तो इंडिया के लिए बहुत ही धरोहर वाली चीज है। जैसे बहुत सारी धरोहर वाली चीजें होती है ना, जैसे अपना ताजमहल हो गया है ना, ऐसी ढेर सारी चीजें होती हैं, जैसे सांची का स्तूप हो गया। तो इस प्रकार से क्या है, हाथी भी है जो है वो एक प्राकृतिक धरोहर है और पशु है, ठीक है। आगे चीज देखें तो इसके संरक्षण के लिए भारत सरकार के पर्यावरण एवं मंत्र वन मंत्रालय, कौन सा मंत्रालय भैया? तो जो भारत सरकार का पर्यावरण एवं वन मंत्रालय है उसने उन्नीस सौ इक्यानवे।
बानवे में हाथी परियोजना शुरू की गई थी। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हाथी परियोजना शुरू की। इस परियोजना को आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, झारखंड, कर्नाटक, केरल, मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल राज्य में क्रियान्वित किया जा रहा है। तो ये जो परियोजना बनाई गई, ठीक है, इनको संरक्षण के लिए वो कहाँ कहाँ क्रियान्वित या कहाँ कहाँ लागू की गई है, तो देखिएगा आंध्र प्रदेश हुआ आपका, अरुणाचल प्रदेश हुआ, फिर असम, झारखंड, कर्नाटक, केरल, मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल राज्य में क्रियान्वित किया जा रहा है। देखिए इनमें से ज़्यादातर जो आपको मिलेंगे वो या तो कुछ तो आपको नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट्स मिलेंगे, कुछ मिलेंगे आपको साउथ वाले स्टेट्स, ठीक है, जैसे कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के साउथ में आ जाएंगे। फिर आपको उड़ीसा अगर आप देखें, ठीक है, पश्चिम बंगाल देखें तो ये समुद्र के पास, बंगाल की खाड़ी के पास वाली आंध्र प्रदेश, ये सारे उधर के स्टेट्स मिल जाएंगे। आप अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड वगैरह की बात करें तो ये सारे नॉर्थ ईस्ट के जो प्रदेश हैं वो आ जाएंगे आपके सारे, ठीक है। तो इन सब में इस परियोजना को लागू किया गया था। आगे देखते हैं कि एशियाई हाथियों को संकटग्रस्त प्रजातियों की आई यू सी एन, अच्छा आई यू सी एन क्या होता है, तो जैसे कोई भी एक हेड संस्था होती है, जैसे हमारे देश में सबसे हेड बैंकिंग की संस्था है वो कौन सी है, आरबीआई या फिर कहें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसी प्रकार से ये जो वन वनों के लिए या जंगली जानवरों के लिए ओवरऑल वर्ल्ड में, पूरे विश्व में जो एक हेड संस्था है उसको कहते हैं हम आई यू सी एन, ठीक है। तो अलग-अलग प्रकार की लिस्टें बनाता है, रेड लिस्ट हो गई, ग्रीन लिस्ट हो गई, ठीक है, ब्राउन लिस्ट हो गई, तो इन लिस्टों में वो जानवरों को रखता है। जैसे जो बिल्कुल विलुप्त हो चुके हैं वो रेड लिस्ट में रखे जाते हैं, ठीक है, मतलब अलग-अलग प्रकार से, ऐसा जरूरी नहीं कि उसको रेड लिस्ट में रखे, लेकिन अलग-अलग लिस्ट बनती है। कोई थोड़े से जानवर बचे हैं उनके लिए अलग लिस्ट, किसी की संख्या बची तो है अभी लेकिन वर्तमान भविष्य में वो खत्म होने वाले हैं तो उनके लिए एक अलग लिस्ट बनती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अलग-अलग लिस्टें बनाई जाती हैं आई यू सी एन के द्वारा। तो बोल रहा है कि एशियाई हाथियों को संकटग्रस्त प्रजातियों की आई यू सी एन की रेड लिस्ट में भारत को छोड़कर अधिकांश हाथी वाले देशों के संदर्भ में विलुप्त प्राय प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध किया है। अच्छा, पॉइंट बहुत सारों को समझने आया होगा, एक बार फिर से पढ़िए इस पॉइंट को। बोल रहा है कि एशियाई हाथियों को रेड लिस्ट में विलुप्त विलुप्त प्राय प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, लेकिन भारत को छोड़कर, मतलब जहां पर ज्यादा भारत को छोड़ देते हैं और बाकी जिन भी देशों में हाथी हैं, ठीक है, एशियाई हाथी, तो उन सबको रेड लिस्ट में रखा गया है भारत को छोड़कर, क्योंकि भारत में है हाथी लेकिन इतनी संख्या में नहीं है और ठीक ठाक है, मतलब ठीक है, जो भारत में हाथियों की संख्या है वो ठीक ठाक है, इतनी एकदम रेड लिस्ट जोन में जाने के लिए नहीं है।
चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर भी हम चाहते हैं कि हमारे हाथियों की संख्या प्रॉपर बनी रहे, तो उस लिए क्या करते हैं, हम इनको संरक्षण प्रदान करते रहते हैं। चलिए देखते हैं आगे और बात करते हैं कि 2020 में गुजरात में संपन्न 2020 में गुजरात में संपन्न प्रवासी प्रजातियों के सम्मेलन के परिशिष्ट एक में भारतीय हाथियों को भी सूचित किया गया। अच्छा क्या? तो 2020, ठीक है, सन 2020 में गुजरात में एक प्रवासी जो प्रजाति, प्रवासी प्रजाति का मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह प्रवास करते हैं, ठीक है, उन प्रजातियों के सम्मेलन में, तो वहां पर एक सम्मेलन हुआ था गुजरात में 2020 में, जिसके परिशिष्ट एक या यूं बोला कि सेक्शन फर्स्ट में भारतीय हाथियों को भी सूचित किया गया है, मतलब भारतीय हाथियों को भी उनमें रखा गया है, ठीक है, प्रवासी प्रजातियों की लिस्ट में। चलिए देखते हैं हाथी गलियारा क्या होता है। अगला पॉइंट, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा था कि गलियारों को संरक्षण प्रदान करना, तो हाथी गलियारा क्या होता है, तो देखिएगा, ऐसा क्षेत्र जो हाथियों के वृहद पर्यावास को जोड़ता है हाथी गलियारा कहलाता है। वृहद पर्यावास मतलब, पर्यावास का मतलब होता है जहां पर वो रहते हैं, पर्यावास का मतलब होता है जहां पर हाथी रहते हैं, और वृहद का मतलब होता है बड़ा, ठीक है। तो हाथ देखिए, हाथी बड़ा जानवर है तो वो घूमेगा, पानी पीने जाएगा, ठीक है, अब घूमने के हिसाब से जाता है तो उसको जगह बहुत ज़्यादा चाहिए होती है, तो ऐसी जगहों को आपस में जोड़ने के लिए गलियारे बनाए जाते हैं, ठीक है, जिसे हाथी गलियारा कहा जाता है। या फिर आपने देखा होगा कि मान लीजिए यहाँ बीच में से रोड निकल रहा है, ठीक है, इधर भी हाथियाँ, इधर भी हाथी रहते हैं, इधर भी हाथी रहते हैं। अब इनके क्रॉसिंग में दिक्कत आएगी क्योंकि यहाँ से तो गाड़ियां निकलती है, तो ऐसे में क्या होता है कि एक ओवरब्रिज बना दिया जाता है, तो इसको भी हम गलियारा कहते हैं, ठीक है। इसको भी क्या बोलते हैं, इसको ग्रीन गलियारा बोलते हैं, ताकि जानवर इस ओवरब्रिज के ऊपर से इधर से निकल करके इधर आ सके और इधर से निकल के इधर आ सके, तो ये पशुओं, पशु और मनुष्यों के बीच में कोई आपसी टकराव ना हो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यह हाथियों सहित सभी जानवरों के आवागमन के लिए पारगमन की तरह कार्य करता है। जो हाथी गलियारा होता है, ये हाथी तो ठीक है, बाकी भी और भी जो जानवर है जो जंगल में रहते हैं या जो आसपास के एरिया में रहते हैं, उन सब के आवागमन के लिए मतलब आने जाने के लिए पारगमन की तरह कार्य करता है, मतलब एक हेल्पफुल रास्ते की तरह कार्य करता है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रखना है। अगर आगे देखें तो भारत में अब तक अट्ठासी एलिफेंट कॉरिडोर चिन्हित किए गए हैं। तो भैया कितने कॉरिडोर बनाए गए, तो ध्यान रखिएगा 88 एलिफेंट कॉरिडोर, जो मैंने बताया ना अभी ओवरब्रिज, इस प्रकार के अट्ठासी एलिफेंट कॉरिडोर चिन्हित किए गए हैं जहां पर हाथियों को सुरक्षा प्रदान की जाती है, ठीक है। और बात करें तो जिनमें से अट्ठासी जो एलिफेंट कॉरिडोर हैं उनमें से सर्वाधिक कॉरिडोर मेघालय राज्य में स्थित है। कहाँ पर? मेघालय राज्य में। तो ध्यान रखिएगा सबसे ज्यादा एलिफेंट कॉरिडोर मेघालय में है। यहाँ से पहले हमने एक और क्वेश्चन पढ़ा था, मैं फिर से आपको बता देना चाहूंगा कि सर्वाधिक एलिफेंट रिजर्व की बात की जाए तो सर्वाधिक एलिफेंट रिजर्व असम में मिलेंगे, सर्वाधिक एलिफेंट कॉरिडोर, हाथी कॉरिडोर मेघालय में मिलेंगे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है।
चलिए बिल्कुल एलिफेंट कॉरिडोर आपको मेघालय में मिलेंगे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि कोयला खनन सहित अनेक विकास कार्य हाथियों के प्राकृतिक आवास को नष्ट कर रहे हैं। प्राकृतिक आवास मतलब क्या हुआ, जैसे कोयला खनन कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए ये जंगल है, ये पास में पहाड़ी है, यहाँ पर कुछ कोयले का खनन चल रहा है, कोयला निकाल रहे हैं, ठीक है, खान खोद खोद के खान में से कोयला निकाला जा रहा है। तो अब क्या होता है कि ये ऊपर वाली जो जमीन है, ठीक है, ये जमीन नीचे से कोयला निकाल रहे हैं, तो ये जमीन क्या नीचे से तो हो गई खोखली। अब हाथी होते हैं वजनदार जीव, हाथी में बहुत ज्यादा वजन होता है, ठीक है, तो वो अगर ऊपर चलेंगे तो हाथी में ज्यादा जोर होता है, तो वो हो सकता है वो नीचे धंस जाए, जमीन धीरे धीरे नीचे धंसने लगे, ठीक है, तो ये भी उनको नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। तो वही चीज बोल रहा है कि कोयला खनन जो है वो अनेक विकास और उनके साथ अनेक विकास कार्य हाथियों के प्राकृतिक आवास को नष्ट कर रहे हैं, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखें तो हाथियों की चराई के लिए वृहद मैदान की आवश्यकता अधिकांश रिजर्वों में पूरी ना हो पाने के कारण मानव हाथी के बढ़ते संघर्ष को कम करने के लिए ऐसे कॉरिडोर निर्मित किए गए हैं। मतलब वही चीज ये बोल रहा है कि मैंने आपको फिर से बताया, आपको फिर से बता देना चाहूँगा, एक बार बता चुका हूँ कि जैसे मान लीजिए हाथी इधर भी रहते हैं, ठीक है, यहाँ पर हाथी रहते हैं, लेकिन इनके चरने के लिए इधर इतनी घास नहीं है, घास रोड के इस साइड में है, यहाँ पर काफी घास भी है, ठीक है, यहाँ पर एक तालाब भी बना हुआ है जहाँ पर वो पानी पीना आ सकते हैं। तो वैसे में होगा क्या कि वो जैसे रोड क्रॉस करके आएंगे अगर, तो गाड़ियां आ रही है इधर से, तो इन गाड़ियों वालों को रुकना पड़ेगा, ठीक है, अरे बाय चांस गाड़ियों वालों को रुकना पड़ेगा, और कोई कोई इंसान तो ऐसे होते हैं कि उनको परेशान करेंगे, हाथियों पे पत्थर फेंकेंगे, ठीक है, लकड़ी से भगाएंगे उनको। तो ये जो आपसी टकराव होगा मनुष्यों के बीच और इन जीवों के बीच में, तो इस टकराव को खत्म करने के लिए ऐसे कॉरिडोर का निर्माण किया जाता है कि भैया यहाँ पर एक ब्रिज बना देते हैं, ओवर ब्रिज कॉरिडोर बना देते हैं, तो हाथी और बाकी जीव इधर से इधर आ जाएंगे, यहाँ चारा वारा खा के पानी पी के और वापस उधर चले जाएंगे। तो ये वही बोल रहा है कि इनके लिए वृहद मैदान की, मतलब बड़े मैदान की आवश्यकता होती है और वो एक जगह नहीं मिल पाता है, इसलिए ऐसे कॉरिडोर निर्मित किए जाते हैं, ठीक है, ताकि वो चरने के लिए पूरे जंगल में कहीं से भी, मतलब कहीं भी जा सके, बाकी मानव के साथ में उनका कोई संघर्ष ना हो, ठीक है। तो इसी वजह से कॉरिडोर बनाए जाते हैं। तो आई होप कॉरिडोर की आवश्यकता क्यों है ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हाथी के बारे में और कुछ देखते हैं। तो बोल रहा है कि विरासत पशु हाथी, हमें पता है कि भैया भारत में हाथी को विरासत पशु बोलते हैं। विरासत का मतलब क्या होता है, जैसे हमें मिलती है ना विरासत में जगह मिलती है, जमीन मिलती है, अपन बोल देते हैं ये तो हमारे दादा परदादा की विरासत है, ठीक है, तो ये हमें विरासत में मिली है, दादा परदादा की जो जमीन थी वो हमें विरासत में मिली है, ठीक है, ऐसा बोलते हैं। तो।
इन्हीं चीज़ों को जो हाथी है वो भी विरासत पशु है, क्योंकि हमें भी विरासत में ही मिला है पुराने ज़माने से। आपने देखा हो कि राजा महाराजा हाथी रखते थे, उनसे पहले भी हाथी कब से चले आ रहे हैं, ठीक है। तो इनको एक विरासत पशु माना जाता है, मतलब उस समय भी वो हाथियों का यूज़ करते थे, उससे पहले भी यूज़ किया जा चुका है, ठीक है। तो इसी प्रकार से इसको विरासत पशु हाथी बोलते हैं। देखते हैं क्या होता है। तो वर्ष 2010 में प्रोजेक्ट एलिफेंट पर टास्क फोर्स की अनुशंसाओं के आधार पर हाथियों को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित कर दिया गया। किसकी अनुशंसा पर? जो प्रोजेक्ट एलिफेंट था उस पर जो टास्क फोर्स, टास्क फोर्स का कहने का मतलब कि जो आपका हाथी परियोजना बनाई गई प्रोजेक्ट एलिफेंट, उस पे जो काम करते थे लोग या जो टीम बनाई गई थी, टास्क फोर्स का मतलब ये होता है कि उनमें जो काम करने वाले व्यक्ति हैं, जो उनकी टीम बनाई गई थी, उस टीम ने बोला कि भैया हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित कर दो, तो उन्हीं की अनुशंसाओं पर 2010 में हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित कर दिया गया, ठीक है। तथा उनका संरक्षण भी किया जा रहा है, उनका संरक्षण भी किया जा रहा है ताकि उनकी संख्या खत्म न हो या आने वाले भविष्य में वो बचे रहें, इसके लिए उनका संरक्षण भी किया जाता है, ठीक है। तो विरासत हाथी पशु कब घोषित किया गया? 2010 में प्रोजेक्ट एलिफेंट की टास्क फोर्स की अनुशंसा पर। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि और क्या है। तो इसके साथ ही N T C A, N T C A, ठीक है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन, ऐसे बोले तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन एक्ट बोले या फिर जो एजेंसी है उसके समान ही राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण की भी स्थापना की गई, ठीक है। जैसे एनटीसी है उसी प्रकार से हाथियों के लिए भी एक हाथी संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की गई या फिर एक ऐसे क्या बोल सकते हैं इंस्टीट्यूशन की स्थापना की गई, ठीक है, जो कि हाथियों के संरक्षण में देखरेख करेगी और उस पर कार्य करेगी, ठीक है। स्थापना का मार्ग प्रशस्त करने हेतु वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में संशोधन का विचार किया गया, ठीक है। पहले वन्य जीव संरक्षण अधिनियम था तो उसमें संशोधन कर करके एनटीसीए के समान ही या फिर जो अपने बाघ रिजर्व के लिए जो प्राधिकरण बनाया हुआ है एनटीसीए, उसी के समान हाथियों के लिए भी एक राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की जाए, इसके लिए वन्यजीव संरक्षण अधिनियम में संशोधन किया गया, ठीक है। अच्छा, इससे संबंधित एक और परियोजना है, परियोजना कहें या फिर कहें कि एक एक्टिविटी, एक एक्शन चलाया जाता है जिसको बोलते हैं हाथी मेरे साथी अभियान। कैसा अभियान? हाथी मेरे साथी अभियान। आप लोगों ने एक मूवी भी देखी होगी हाथी मेरे साथी, ठीक है, पुरानी पिक्चर है, वो भी आपने देखी होगी हाथी मेरे साथी। चलिए पढ़ते हैं हाथी मेरे साथी अभियान के बारे में। तो हाथी संरक्षण हेतु भारत में राष्ट्रव्यापी जागरूकता अभियान हाथी मेरे साथी की औपचारिक शुरुआत मई 2011 में की गई। सबसे पहले तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि हाथी मेरे साथी कब से शुरू हुआ, तो ये मई 2011 से शुरू किया गया। किस चीज के लिए? तो हाथी संरक्षण के लिए पूरे भारत में जागरूकता फैले लोगों में, ठीक है, ताकि वो हाथियों को संरक्षित करें, सुरक्षा प्रदान करें। तो इसलिए हाथी मेरे साथी अभियान की शुरुआत की गई। लेकिन फिर भी आप सबको पता होगा और हमने देखा भी है कि अभी 2020 में ही 2020 में ही केरल में हाथियों के साथ कितना व्यवहार, दुर्व्यवहार किया गया था, ठीक है। उनको पाइनएप्पल में पटाखे लगा करके खिला दिया गया था, तो हथनी की और उसके बच्चे की मृत्यु भी हो गई थी। तो लोगों की सोच आज भी नहीं बदल पाई है, हम जागरूक आज भी नहीं हो पाए हैं, ठीक है। इस प्रकार के अभियान चलाए जाते हैं फिर भी हम जागरूक नहीं हैं, मतलब हमें इंसानियत, ह्यूमैनिटी, ह्यूमैनिटी है ही नहीं, मानवता बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो क्या है कि ये जागरूकता अभियान चलाना तो ठीक है, लेकिन कम से कम हम अपने अंदर भी तो इंसानियत रख सकते हैं ना, ठीक है। तो इसी प्रकार से हाथी मेरे साथी अभियान चलाया गया ताकि लोगों में जागरूकता फैले, लोग जंगली जानवरों को बचाएं, यहाँ पर हाथियों को बचाएं, ठीक है, इसलिए हाथी मेरे साथी अभियान चलाया गया। आगे देखते हैं, जो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, किस मंत्रालय? तो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय तथा wild life trust of India, कौन सा? Wild life trust of India द्वारा संयुक्त रूप से प्रारंभ किया गया था। तो ये अभियान किसने चलाया? तो जो अपना जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, पर्यावरण मंत्रालय, और दूसरा जो wild life trust of India है, इन दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से इस अभियान को चलाया गया। इसका शुभंकर रखा गया जिसको बोलते हैं हम गज्जू, ठीक है। हम जानते भी है कि हाथियों को क्या बोलते हैं हम? गज्जू, क्योंकि ये गणेश जी का वो है, ठीक है, हम जानते हैं ना, तो इसलिए इनको क्या बोलते हैं, गणेश जी का ही अवतार है, तो इसलिए इसको गज्जू बोला जाता था। एक शुभंकर बनाया गया था इस अभियान के लिए, उसको गज्जू बोला, गज्जू बोलते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। कभी कभी पूछ सकता है कि गज्जू किसका शुभंकर है, तो हाथी मेरे साथी अभियान का शुभंकर है गज्जू। जैसे आपने देखा होगा कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो है, कान्हा किसली, वहां के लिए भी एक शुभंकर बनाया गया, ठीक है। मध्य प्रदेश में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, उसके लिए एक शुभंकर बनाया गया जिसे कहते हैं हम भूरसिंह द बारहसिंगा। कैसा? भूरसिंह द बारहसिंगा, क्योंकि बारहसिंगा सबसे ज्यादा पाए जाते हैं वहां पर, ठीक है। तो उसके लिए एक शुभंकर बनाया गया था भूरसिंह द बारहसिंगा। उसी प्रकार से ध्यान रखना है कि गज्जू शुभंकर हाथी मेरे साथी अभियान के लिए बनाया गया। अच्छा, शुभंकर क्या होता है? इसको इंग्लिश में मैस्कॉट भी कहते हैं शुभंकर को, तो आप ध्यान रखिएगा इसको मैस्कॉट भी बोला जाता है। अच्छा, मैस्कॉट का मेन जो काम होता है, मैस्कॉट बनाने का मेन काम होता है, आपने ओलंपिक्स में भी देखे होंगे वहां भी शुभंकर बनाए जाते हैं। तो इनका मुख्य जो कार्य होता है ये वो होता है कि ये जो हाथी है, जैसे यहाँ पर हाथी गज्जू को चुना गया, तो गज्जू के लिए, गज्जू को, गज्जू के मतलब हाथी के बारे में उनकी सुरक्षा प्रदान करना, उनको संरक्षण प्रदान करना, या फिर उनके बारे में कोई नॉलेज प्रोवाइड करवाना, उनके बारे में कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना, उसके लिए शुभंकर बनाए जाते हैं, मैस्कॉट बनाए जाते हैं, ठीक है। तो हाथी मेरे साथी का कौन था? गज्जू था। कान्हा किसली का शुभंकर कौन है? सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली, ध्यान रखना है। कान्हा किसली सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिसने अपना शुभंकर बनाया, वो भी कौन सा? भूरसिंह द बारहसिंगा इसको घोषित किया गया था। और इसकी जो डिजाइन दी थी वो डिजाइन दी थी रोहन चक्रवर्ती द्वारा। किसने दी थी भैया? रोहन चक्रवर्ती ने इसकी डिजाइन तैयार की थी, ठीक है, भूरसिंह द बारहसिंगा की। चलिए बढ़ते हैं आगे।
और देखते हैं कि एलिफेंट के बारे में और क्या-क्या चीजें हैं हाथी परियोजना के बारे में। तो यह अभियान एलिफेंट एट, एलिफेंट एट जो अफ्रीका और एशिया के उन आठ देशों का समूह है जहाँ हाथियों की अधिक संख्या पाई जाती है, ठीक है। अच्छा, ये अभियान वहां वहां चलाया जाता है, तो इनमें देखिएगा एलिफेंट एट, ये अभियान नाम है एक एलिफेंट एट, ये कहाँ चलाया जाता है? तो अफ्रीका, जो अफ्रीका है और जो एशिया है, इनके ऐसे आठ देशों का समूह है जहां पर एलिफेंट एट चलाया जाता है, जहां हाथियों की संख्या अधिक पाई जाती है, ठीक है। जहां जहां हाथियों की संख्या अधिक मिलेगी वो सारे देश इसमें इंक्लूड है एलिफेंट एट में, इसको ई एट भी बोलते हैं शॉर्ट में। आगे देखिएगा, तो इस समूह की मंत्री स्तरीय बैठक वर्ष 2011 में शुरू की गई थी। ये जो समूह एलिफेंट एट या ई एट बना था, इसकी जो मंत्री स्तरीय बैठक, आपने देखा होगा हर एक जो इसकी बैठक होती है, जैसा आप, आपने देखा होगा कि ढेर सारे हैं, डब्ल्यू एच ओ है, ठीक है, आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, फिर आपका वर्ल्ड बैंक है, इसी प्रकार से हम हमारे इधर देखें तो यूनेस्को वगैरह है, तो इनकी अलग अलग बैठकें होती है। तो इसी प्रकार से ई एट है, जैसे आपने जी ट्वेंटी पढ़ा होगा और भी, तो ऐसे ई एट की जो की भी जो मंत्री स्तरीय बैठक है वो 2011 में शुरू की गई, ठीक है। इसके अंदर कौन कौन से देश हैं तो वो देखिएगा, तो ई एट में आपको बोत्सवाना, फिर कांगो, फिर भारत, इंडोनेशिया, केन्या, श्रीलंका, थाईलैंड व तंजानिया देश मिल जाएंगे, ठीक है। ई एट में कौन कौन से हैं? तो आठ देश, Botswana, Congo, Bharat, Indonesia, Kenya, Sri Lanka और थाईलैंड तथा तंजानिया, ये आठों देश ई एट में शामिल है। अगर हम बात करें थाईलैंड की, तो थाईलैंड के बारे में आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि थाईलैंड को सफेद हाथियों की भूमि बोली जाती है। कैसी हाथियों की? सफेद हाथियों की। थाईलैंड पे सर्वाधिक हाथी भी मिलते हैं और साथ में सफेद हाथी मिलते हैं, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं। अगर यहाँ पर एक देश आया है कांगो, कांगो कैसा देश? कांगो। कांगो के बारे में आपको एक चीज ध्यान रखनी है, कांगो में एक नदी बहती है जिसको बोलते हैं कांगो नदी, और ये कांगो नदी जो भूमध्य रेखा है, मान लीजिए पृथ्वी है तो इसके बीचों बीच सेंटर से एक भूमध्य रेखा होकर के गुजरती है, ठीक है। तो इस रेखा को दो बार काटने वाली कोई सी नदी है तो वो कौन सी नदी है? वो है कांगो नदी। और ये कहाँ मिलेगी आपको? ये मिलेगी साउथ अफ्रीका में। कहाँ पर? साउथ अफ्रीका में कांगो नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। जैसे मध्य प्रदेश में भी आपको एक नदी मिलेगी जिसे हम कहते हैं माही नदी। कैसी नदी? माही नदी। माही नदी कर्क रेखा को, जो कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर जाती है, उसको दो बार काटती है। उसी प्रकार से कांगो नदी जीरो डिग्री अक्षांश को दो बार काटती है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हाथी मेरे साथी अभियान के उद्देश्य क्या थे। ये अभियान जो चलाया गया हाथी मेरे साथी, इसके उद्देश्य क्या थे या मुख्य कार्य क्या करना था इसको? तो देखिएगा, पहला कि पशुओं की महत्ता, ठीक है, पशुओं की महत्ता या जिसे हम बोलते हैं महत्व, वो कितने महत्व है हमारे लिए उनका, ठीक है, के प्रति लोगों को जागरूक करना तथा संपूर्ण जैव विविधता पर इसके प्रभाव के प्रति लोगों का ध्यान आकर्षित करना इस अभियान का मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, मैंने पहले भी बताया कि हाथी मेरे साथी अभियान इसलिए चलाया गया था ताकि लोग इससे जागरूक हों। फिर दूसरी चीज कि जो पूरा जैव विविधता है, जैव विविधता का मतलब जो जैसा कि हमने पढ़ा है जंगल, पेड़ पौधे वगैरह, ठीक है, उन पर भी एक इसका एक अच्छा प्रभाव पड़ता है, तो उसके प्रति लोगों का ध्यान आकर्षित करना इस अभियान का मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, चलिए आगे बैठ, तो सरकार बांझे, अच्छा ये कुछ गलत टाइप हो गया, ठीक है, संबंधित समुदाय एवं संस्थाओं को साथ लेकर जागरूकता अभियान का संचालन करना। अच्छा, सरकार द्वारा, बांझे नहीं, यहाँ पर द्वारा होगा, ठीक है, तो सरकार द्वारा संबंधित समुदाय, ठीक है, जो हाथियों को पालते हैं पोसते हैं, तो संबंधित समुदाय और जो भी संस्थाएं हैं जो हाथियों का संरक्षण करती हैं, उनको साथ लेकर के जागरूकता अभियान चलाना इस उद्देश्य का मुख्य कार्य था, ठीक है, इस अभियान का मुख्य उद्देश्य था। अगर हम आगे बात करें कि हाथियों के संरक्षण एवं कल्याण के लिए विश्वव्यापी संदेश पहुंचाने हेतु वर्ष 2013 में नई दिल्ली में एलिफेंट 50-50 फोरम बनाया गया। अच्छा, क्या है कि भैया हम हाथियों का संरक्षण कर रहे हैं, उनका कल्याण कर रहे हैं, तो पूरे विश्व में जहां-जहां भी हाथी हैं, जिन-जिन देशों में हाथी हैं, वो भी हाथियों का संरक्षण करें, उनका कल्याण करें, ठीक है, उनकी उनके फेवर में वर्क करें। तो इसके लिए इस संदेश को पहुंचाने के हिसाब से वर्ष 2013 में नई दिल्ली में एक एलिमेंट 50-50 नाम करके फोरम बनाया गया, ठीक है, ताकि वो पूरे विश्व में संदेश फैला सके कि हमें हाथियों को बचाना है। ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जीव है, ठीक है। आगे देखें तो हाथियों की चिकित्सा, हाथियों की चिकित्सा तथा राइडिंग ट्रैक बनाने के लिए एलिफेंट विलेज अवधारणा पर बल दिया जा रहा है। एलिफेंट विलेज क्या होता है? तो कुछ ऐसे गांव जहां पर सिर्फ उन हाथियों को संभालने वाले लोग, लोग रहेंगे, ठीक है। अच्छा, बाकी इंसान नहीं रहते, या फिर इंसान रहे भी सही तो आपने केरला साइड में देखा होगा कि लोग हाथियों को प्यार करते हैं, ठीक है, लोग हाथियों को प्यार करते हैं, उनके साथ में रहते हैं, उठते बैठते हैं, उनको नहलाना, उनको घुमाना, ठीक है, उनके साथ जंगलों में जाना, ये वो सारे साथी काम करते हैं। तो इसी अवधारणा पर एलिफेंट विलेज बनाए जाते हैं, जहाँ पर राइडिंग ट्रैक, राइडिंग ट्रैक का मतलब होता है जहाँ हाथी घूमने जा सके। जैसे हम इवनिंग जॉगिंग पर जाते हैं ना, मॉर्निंग जॉग करते हैं, इवनिंग जॉग करते हैं, तो ट्रैक्स बनाए हुए थे, ठीक है। इसी प्रकार से एलिफेंट्स के लिए भी राइडिंग ट्रैक बनाए गए हैं ऐसे गांव में, ठीक है। वहां पर उनकी चिकित्सा की सुविधा दी गई है कि अगर हाथियों को कुछ हो जाता है, कोई बीमारी हो जाती है, तो वहां पर उनको चिकित्सा मिल सके, ठीक है। तो इस अवधारणा पर भी जोर दिया जा रहा है कि ऐसे एलिफेंट विलेज और भी बहुत सारे बने ताकि हर जगह हाथियों के बारे में मतलब हाथियों को हेल्प हो सके, उनका संरक्षण हो सके, ठीक है। आगे देखें तो हाल ही में केंद्र व राज्य सरकार की सहायता से जयपुर के आमेर या फिर कहें तो आमेर जो जिला है उसमें कुंडा गांव को एशिया का तीसरा एलिफेंट विलेज घोषित किया गया है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है, इसी प्रकार से जो हमारे जयपुर का आमेर है वहां पर एक कुंडा गांव है। आपने आमेर का किला भी पढ़ा होगा, अगर हिस्ट्री पढ़ी है तो आमेर का किला पढ़ा होगा, ठीक है। तो वहीं पर एक कुंडा गांव है, उसको एशिया का तीसरा, किसका, एशिया का तीसरा एलिफेंट विलेज घोषित किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। किसने किया है, केंद्र व राज्य सरकार दोनों की सहायता से उसको तीसरा एलिफेंट विलेज घोषित किया गया, ठीक है। आगे देखें तो इससे पहले दो एलिफेंट विलेज, अच्छा ये तो तीसरा है, तो सर पहला और दूसरा एलिफेंट विलेज कहाँ है तो वो देखिएगा, तो पहला आपका श्रीलंका में और दूसरा देखिए तो थाईलैंड, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि थाईलैंड में बहुत सारे हाथी हैं, सफेद हाथी भी पाए जाते हैं वहां पर, ठीक है। तो पहला श्रीलंका में तथा दूसरा थाईलैंड में घोषित किया गया था एलिफेंट विलेज, ठीक है। आपका तीसरा मिलेगा जयपुर के आमेर के कुंडा गांव में। आगे देखें तो साथ ही देश का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र हरियाणा में स्थापित किया गया है। देश का जो पहला हाथी पुनर्वास केंद्र था वो हरियाणा में भी स्थापित किया गया है। वर्तमान में देखें तो आपको केरल में भी एक हाथी पुनर्वास केंद्र मिलेगा, ठीक है, केरल में। और दूसरी चीज ध्यान रखें तो जो मथुरा है उत्तर प्रदेश, मथुरा उत्तर प्रदेश, यहाँ पर हाथियों के लिए आपको एक हॉस्पिटल भी मिलेगा, ठीक है। मथुरा उत्तर प्रदेश में हाथियों के लिए एक हॉस्पिटल मिलेगा। साथ ही साथ केरल में हाथियों के संरक्षण के लिए भी एक पुनर्वास केंद्र बनाया गया है, ठीक है। हाथियों के संरक्षण के लिए पुनर्वास केंद्र कहाँ पर, केरल में। तो ये दो चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि विश्व हाथी दिवस, अब हम हाथियों के बारे में पढ़ रहे हैं, इनका संरक्षण किया जा रहा है। तो लोगों में जागरूकता फैला, फैलाने के लिए और इनमें संरक्षण बढ़ाने के लिए विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है, ताकि 12 कम से कम देखिए साल भर वो हाथियों के लिए कुछ ना करें, लेकिन जो 12 अगस्त जिस दिन हम हाथी दिवस मनाते हैं उस दिन तो लोग हाथियों के लिए कुछ ना कुछ करें, ठीक है। तो उस हिसाब से विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है? तो हर साल 12 अगस्त को। कब? 12 अगस्त को हाथी दिवस आता है, विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है, ठीक है, विश्व स्तर पर। वार्षिक रूप से मनाया जाने वाला यह अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम दुनिया भर के हाथियों की सुरक्षा और संरक्षण के लिए समर्पित है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया कि यह दिवस क्यों मनाया जाता है, ताकि हाथियों की सुरक्षा और उनका संरक्षण बढ़ सके, लोगों में जागरूकता फैल सके, इसलिए इस कार्यक्रम को मनाया जाता है विश्व स्तर पर। आगे देखें तो विश्व हाथी दिवस का लक्ष्य हाथी संरक्षण पर लोगों में जागरूकता पैदा करना और जंगली तथा पालतू हाथियों के बेहतर संरक्षण और प्रबंधन के लिए जानकारी और सकारात्मक समाधानों को साझा करना है, ठीक है। जो कि मैं जो भी बात मैंने आपको समझाई है वही चीज यहाँ पर फिर से क्लियर हो गई है, ठीक है, कि मुख्य उद्देश्य क्या है विश्व हाथी दिवस मनाने का, तो लोगों में जागरूकता फैले, ठीक है, तो जो भी जंगलों या जंगली हाथी है या फिर जो पालतू हाथी है उनका संरक्षण और उनका प्रबंधन बढ़ सके, उनको सुरक्षा मिल सके, इसलिए विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। जैसा कि आप फोटो में देख भी सकते हैं, twelfth of August world elephant day celebrate किया जाता है। बढ़ते हैं आगे, ठीक है, तो ये हाथियों के बारे में बात हो गई। तो हमने वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत दो चीजें पढ़ ली हैं। पिछले वीडियो में पढ़ा था हमने बाघ संरक्षण के बारे में और आज पढ़ा है हमने हाथी संरक्षण के बारे में, ठीक है। अब जो हमारा अगला संरक्षित जीव आता है या जिनको संरक्षण प्रदान करना चाहिए तो वो आता है हंगुल। कौन सा हंगुल? तो जैसा कि हम पढ़ भी चुके हैं, हमने वहां पर जो पढ़े थे राष्ट्रीय उद्यान, तो राष्ट्रीय उद्यान में आपने एक चीज देखी होगी, हमने वहां पर पढ़ा था हंगुल का संरक्षण। कहाँ पर? तो दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान। अपनों ने वहां पढ़ा था दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगम नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर में जो दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान है वहां पर हंगुल के लिए संरक्षण किया जाता है। तो इस प्रकार का होता है हंगुल, ठीक है, ये एक पेंट किया हुआ है हंगुल का चित्र। तो हमें अब पढ़ना है हंगुल, हंगुल संरक्षण के बारे में कि हंगुल के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चलाई गई, ठीक है, कब योजना चलाई गई और कहाँ पर इनका संरक्षण किया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हंगुल के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं हंगुल परियोजना क्या है। तो देखिएगा, सबसे पहले हंगुल के बारे में अगर बात करें तो हंगुल यूरोपीय रेंडियर प्रजाति का हिरण है। हंगुल क्या है? तो ये भी भैया एक हिरण ही है। हंगुल क्या है? ये भी एक हिरण ही है, लेकिन कैसी प्रजाति है इसकी? तो यह यूरोपीय मतलब यूरोप में पाए जाने वाले जो रेंडियर प्रजाति है उसी का एक हिरण है। जैसे हम, जैसे मध्य प्रदेश का जो राजकीय पशु है वो कौन सा है? तो वो बारहसिंगा है, ठीक है, बारहसिंगा। और वो कौन सी प्रजाति का है? बारहसिंगा तो है ठीक है, लेकिन कौन सी प्रजाति का है? तो ब्रेडरी प्रजाति का है। कैसी? ब्रेडरी प्रजाति का। उसी प्रकार से जो हंगुल है वो किस प्रजाति का है? तो वह रेंडियर प्रजाति का है। किस प्रजाति का? रेंडियर प्रजाति का हिरण है। आगे देखते हैं कि हंगुल के बारे में क्या है। तो यह अब सिर्फ कश्मीर स्थित दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में ही पाया जाता है। हंगुल कहाँ मिलेंगे आपको? तो ज्यादातर जो दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान है जम्मू कश्मीर में, सिर्फ उसी में देखने को मिलेंगे, ठीक है। बाकी आपको ज्यादातर दूसरे हिरण देखने को मिलेंगे, ये वाले नहीं मिलेंगे। अगली चीज देखिए तो इसे और क्या बोला जाता है, ध्यान रखिएगा, इसे कश्मीरी स्टेग के नाम से भी जाना जाता है। जो हंगुल है इसे कश्मीरी स्टेग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जैसे उपनाम देते हैं ना हम किसी को, तो हंगुल को कश्मीरी स्टेग उपनाम दिया गया है। दूसरी चीज, ये जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है। जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु क्या है? हंगुल है, ठीक है। जैसे मध्य प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंगा है, उसी प्रकार से जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है हंगुल। ये चीज आपको ध्यान रखना है, जिसको कश्मीरी स्टेग के नाम से भी जाना जाता है।
अगली चीज देखें तो ये संकटापन्न प्राणी है। कैसा प्राणी है भैया हंगुल? ये संकटापन्न प्राणी है। संकटापन्न का मतलब कि जैसे ये दाचीगम में ही मिलता है, सिर्फ कश्मीर में मिलता है, इसका मतलब इनकी संख्या बहुत कम है, ठीक है। इन पर संकट मंडरा रहा है, हो सकता है आने वाले फ्यूचर में या फिर आने वाले समय में इनकी संख्या बिल्कुल खत्म हो जाए, जैसे डायनासोर्स खत्म हो चुके हैं वैसे ये हंगुल भी खत्म हो जाए, ठीक है। तो ये संकट संकटापन्न प्राणी है, इन पर संकट मंडरा रहा है, ठीक है, इसलिए इनका संरक्षण करना बहुत जरूरी है। जैसे अगर इनकी संख्या देखें तो बीसवीं शताब्दी या यूं कहे तो 1900 से लगा करके 2000 तक के प्रारंभ में इनकी संख्या लगभग 5000 थी। पहले कितनी थी इनकी संख्या भैया? 5000, जो वर्ष 1970 में घटकर मात्र 150 रह गई। तो आप सोचो कि मध्य मतलब हमारे भारत में जो 5000 संख्या हुआ करती थी 1900 के शुरुआत में, ठीक है, 1910 1915 की बात करें तो, तो 5000 हुआ करती थी, लेकिन 1970 में आते आते मतलब 70 सालों में वो मात्र 150 रह गई, 150 रह गई। तो किस हद तक इनका शिकार हुआ है, ठीक है, वो आप समझ सकते हैं। तो क्या हुआ, इनको संरक्षित करने के लिए, इसके संरक्षण के लिए, इसकी संख्या में वृद्धि हेतु, ठीक है, उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए और उनकी संख्या में वृद्धि हो सके, इसलिए वर्ष 1970 में, कब, 1917 में आईयूसीएन, बता चुका हूं आईयूसीएन क्या है, ठीक है, सबसे बड़ी संस्था है, उसके तथा वैश्विक कल्याण कोष, जो आपका वैश्विक कल्याण कोष है, इन दोनों संस्थाओं के द्वारा जम्मू कश्मीर में हंगुल परियोजना का शुभारंभ किया गया। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। किस किस ने इसकी शुरुआत की, तो आईयूसीएन और जो वैश्विक कल्याण कोष है, इन दोनों ने 1970 में जम्मू कश्मीर में हंगुल परियोजना शुरू की ताकि उनका संरक्षण हो सके, ठीक है। तो I hope आप सबको ये चीज समझ में आई होगी, ठीक है, कि इनका संरक्षण किस प्रकार से किया जाना है। देखते हैं आगे हंगुल के बारे में। तो कश्मीरी हंगुल, क्योंकि कश्मीर में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं इसलिए इसको सिंपल कश्मीरी हंगुल बोलेंगे। बाकी ये है एक हिरण की ही प्रजाति, ठीक है। तो देखिएगा कश्मीरी बारहसिंगा, बारहसिंगा भी कह सकते हैं क्योंकि जो बारहसिंगा है वो भी कुछ इस प्रकार से ही दिखता है। देखिए आप इधर फोटो में देख सकते हैं, बारहसिंगा जो है मध्य प्रदेश का राजकीय पशु, वो भी कुछ इसी प्रकार से दिखता है, अलग अलग प्रकार से ऊपर सिंग निकले हुए होते हैं, ठीक है, ब्रांचेस में सिंग निकले हुए होते हैं इसके, तो ये बारहसिंगा जैसा ही दिखता है। तो जो कश्मीरी बारहसिंगा है उसको कश्मीर में स्थानीय रूप से हंगुल बोलते हैं, ठीक है, जहां पर हम, जिसको हम यहाँ पर बारहसिंगा बोलते हैं, ऐसे ही में जो कश्मीर में बारहसिंगा पाया जाता है उसको वहाँ के लोग हंगुल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हंगुल, ठीक है, जो कि भारत में यूरोपीय लाल हिरणों की एकमात्र प्रजाति है। यूरोपीय लाल मतलब यूरोप जो है, यूरोप में जो लाल हिरण पाई जाती हैं उसकी एकमात्र प्रजाति जो भारत में पाई जाती है वो कौन सी है? वो हंगुल है। कैसी? हंगुल।
देखते हैं आगे कि वर्तमान में हंगुल की आबादी श्रीनगर के पास दाचीगम वन्य जीव अभ्यारण्य, तो मैंने पहले भी बताया कि जो दाचीगम वन्य जीव अभ्यारण्य है कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में, यानी कि श्रीनगर के पास में, वहीं तक सीमित है, उसी में हंगुल बचे हुए हैं। और ये कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो यह 141 वर्ग किलोमीटर मात्र क्षेत्र में फैला हुआ है आपका दाचीगम वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। आगे देखें तो जंगलों में आधिपत्य चारागाहों की कमी और इनकी खाल और सींगों के लिए इनके शिकार से इनकी संख्या काफी कम हो गई है। हंगुलों की संख्या हमने पढ़ा है कि 5000 से मात्र 150 पे आ गई, इतनी कम क्यों हो गई? तो पहली चीज तो कि वहाँ चारागाहों की कमी है, ठीक है, जो ये चरने जाते हैं, जहाँ पर चारा चरने जाते हैं उन स्थानों की कमी है। दूसरी चीज, लोग इनकी खाल निकाल निकाल के बेचते हैं, इनकी चमड़ी बेचते हैं, ठीक है, इनके जो सींग होते हैं, जो ब्रांचेस वाले सींग आते हैं, उनको बेचते हैं, तो इसलिए लोग इनका शिकार करते हैं, ठीक है, इसी वजह से इनकी संख्या बहुत कम हो चुकी है। तो I hope आपको कश्मीरी हंगुल के बारे में समझ में आया होगा, ठीक है। तो जो हंगुल परियोजना है वो भी हमने आज कुछ पढ़ी, ठीक है, और फिर जो हाथी परियोजना थी वो हमने पढ़ ली है। तो दो टॉपिक्स आज हमने कंप्लीट किए हैं, बाकी का देखेंगे हम कल। तो I hope आपको ये सब समझ में आ रहा होगा। बाकी आपको कुछ और भी फीडबैक देना है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना फीडबैक दें कि सर क्लासेस कैसी चल रही है या इसमें और क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है, तो फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करें नीचे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो रखते हैं यहीं तक आज के लिए। तो बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं कल इसी समय पर, ठीक है, ओके बाय।